नमस्कार आप देख रहे हैं आर्वेट निउच खवर नालंदा से है नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादब बिहार सरीव सोग्रा कॉलेज मैदान पहुँचें जहां उन्हें MLC उमेदबार बीर मनी यादब के पक्ष में जन प्रतिन निदियों से बोर्ड देने की अप्ली की बातो बातो में उन्होंने नितिस सरकार पर हमला बोलते हुई कहा की नितिस कुमार आज तक बिसेस राज का दरजा के मांग पर सिर्फ लोगों को ठगने का काम कर रहे हैं नितिस कुमार यह तैक कर लेंगे की बिसेस राज का दरजा किस से मांग रहे हैं उन्होंने नितिस कुमार पर हमला बोलते हुए कहा की नीतीस कुमार को आखिर यह क्यों कहना पढ़ रहा है कि नीती आयोग पिछरा आयोग ने बिहार को पिछरा बता दिया इसलिए केंद्र सरकार से लगातार नीतीस कुमार बिसेज राज का दर्जा मांग रहे हैं उन्होंने आगे क्या कुछ कहा देखे स्पूर्ट में अमें आगे हैं पिछ रहा पंठास का दर्जा दे दो मिधी अपिसेज दरजा मांग रहे हैं ल इसान संब केंद्र सरकार में आपके मंत्री है ॢास् वह अध Come तार तार हो गये आज तक डैसा नहीं देखा तागी मुक्हमंत्य जी ने रेतू करके बात किया अध्यश को कहें तुम कोल होता है ऐसे नहीं चलेगा आज तक किसी नहीं देखा ऐसा है और बात तक इसी आदा सुथ हर बाट पर किसी आड़े अ अरे असे सरकार चले का सवाल तो लोग पूछेंगे और पूछेंगे किसे जो सरकार में बैठा है और जो शरकार का मुख्य मंत्री है सवाल तो उससे ना पूछेगा भाई क्यों नहीं पूछेगा तो आप भाद्पा का लोग बोलता है जदियू को जदियू का लोग बोलता है भाद्पा को एक के दूसरे माना फोरी चल रहा देखी रहोंगे मुख्य सानी भाद्पा के बोल रहा हूं उसको बोल रहा हूं उसको बोल रहा इस सरकस है सरकार नहीं है सरकस चल रहा है अदबुद ऐसा सरकस चल रहा कि विधान सभा के देख केते कि मेरा दरोगा नहीं सुनता मांतरी केता है मेरा अधिकारी के चपराशियों नहीं सुनता है मुहमत ये इस्तिफाबे देता है तो भाई गजब हो रखा है ऐसा सरकार चलेगा अध्याग जी बोलते है पुलीस पकरता सौ बोटल है और दिखाता पांचे बोटल है क्या बात है इनका पडिक्सा होता है झाल झाल